दिस वाज अवर फ्रेशर इन आडियम सी बांदा तो कैसी थी हमारी फ्रेशर इसको जानने के लिए हमें थोड़ा पीछे जाना होगा हमारी फ्रेशर की परपरेशन लगवक दस दिन पहले स्टार्ट हो गए थी जिसमें मल्टिपल ग्रूप्स बनाए गए थे लाइक डांसिंग, सिंगिंग और ड्रामा और हर ग्रूप को तयार कर रहे थे हमारे रेस्पेक्टर सीनियर आप जैसा कि देख सकते हैं, लोग अपनी अपनी परफॉमेंस को लेके कितनी डेडिकेशन से प्रक्टिस में लगे हुए हैं सब अपना बैस देना चाहते हैं और सब चाहते हैं कि उनकी परफॉमेंस हिट हो जैसा कि आप सामने देख रहे हैं कि हम अपनी फेकल्टी मेंबर्स के लिए इंविटेशन कार्ड बना रहे हैं और हाँ मैं बताना भूले है हमारी फ्रेशल का नाम था आरोहन तो आज है लास्ट डे ओप्रेक्टिस तो सभी लोग रेड़ी हैं और डी जाने के लिए और एक्साइटमेंट तो आप देखी सकते हैं तो हो जाती है परफोर्मेंस की सुरुवात और सबसे पहली परफोर्मेंस होती है बना तो यह है मिक सिंगेंग का परफोर्मेंस और इसमें मैं भी थी और आप आगे का परफोर्मेंस देखिए और इंज्वाइ करने तो यह थी हमारी फ्रेशल की कुछ परफोर्मेंस एंड एंड में हमने सीनियस के साथ डांस किया, मस्ती की, मजे किये बहुत सारे और आगे आप देखेंगे हमारी फ्रेशल की फोटो बैसे मैं आपको बता दूँ यह मेरा पहला वीडियो है और मैं उम्मीद करती हूँ आप इसे लाइक जड़त करें कर दो दूँए जाएब इसे लाइब तो इससेज़ एफिटूए लाइब उन्हाँ जाएब तो यूँए लाइब भाइब तो यूड़त कर दिया बादेब तो और लिए लिए लगाई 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 झाल झाल